Hello Friends, मैं हूं नितेश, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके और हमारे यूट्यूब चैनल Smoking Wheelz पे। दोस्तों, आज ये सामने आप जो गाड़ी देख रहे हैं ये Force Motors की ट्रैवलर है, जो कि BS6 वर्जन की गाड़ी है और अभी BS6.2 भी लॉन्च हो चुका है। फिलहाल हम BS6 के बारे में अभी देखने वाले हैं। ये जो गाड़ी आप देख रहे हैं ये ट्रैवलर है और टूर एंड ट्रेवल्स की गाड़ी है, यानी कि टूरिस्ट पर्पज़ के लिए बनाई जाती है गाड़ी। तो चलिए थोड़ा इसको नज़दीक से देखते हैं। यहाँ पे आपको विंडशील्ड पे दो वाइपर मिल जाते हैं। वाइपर काफ़ी अच्छे साइज़ के हैं, जो रेनी कंडीशन में आपको काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। यहाँ पे आपको सेम ट्रेडिशनल फोर्स का राउंड शेप में लोगो मिलता है और फोर्स की बैजिंग मिल जाती है। हेडलैम्प में थोड़े बदलाव किए गए हैं। हेडलैम्प इसके पहले आपने जो देखे होंगे वो वाइट फिनिश में देखे होंगे, यहाँ पे आपको स्मोकी फिनिश में देखने को मिलते हैं। हालांकि ये भी हेलोजन ही है और टर्न इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। साथ ही में आपको नीचे आपको फॉग लैम्प का ऑप्शन भी देखने को मिलता है, क्योंकि ये AC वेरिएंट है और कंपनी से प्रोवाइडेड AC वेरिएंट है, तो यहाँ पे आपको फॉग लैम्प देखने को मिलेगा। टोइंग हुक नीचे दिया हुआ है कंपनी की तरफ से, अगर आप किसी भी इमरजेंसी कंडीशन में गाड़ी को टो करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको टोइंग हुक देखने को मिलता है। ये तो इसकी फ्रंट प्रोफाइल रही। साइड प्रोफाइल की तरफ बढ़ते हैं। साइड से आपको गाड़ी पूरी दिखाता हूँ मैं। पीछे ट्रैवलर का डीकेल काफ़ी खूबसूरत लगता है गाड़ी पे, जो ये बताता है कि ये ट्रैवलर है और अपने आप में ट्रैवलर एक खुद ब्रांड हो चुका है, काफ़ी फेमस हो चुका है, तो बताने की खासा ज़रूरत नहीं है ट्रैवलर के बारे में। चलिए नज़दीक से देखते हैं गाड़ी को और देखते हैं कि क्या कुछ चेंजेस किए गए हैं या नहीं चेंजेस किए गए हैं। यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर और ट्रैवलर FM 2.6 की बैजिंग मिल जाती है, जो ये दर्शाती है कि 2.6 लीटर का डीजल इंजन इसमें आपको लगा हुआ है। रियर व्यू मिरर काफ़ी बड़े साइज़ का है, जिससे ड्राइवर को काफ़ी आसानी होगी जब वो गाड़ी ड्राइव करेंगे। इसको आप मैनुअल एडजस्ट कर सकते हैं और नीचे आपको एक ब्लाइंड स्पॉट के लिए भी एडजस्टेबल मिरर दिया हुआ है, जिससे जिससे आपको बहुत सहूलियत होगी जब आप इस गाड़ी को ड्राइव करोगे सड़क पे। और अगर व्हील्स की बात करें तो सेम इसमें आपको 15 इंच के ही व्हील मिलते हैं, व्हील्स में कोई बदलाव नहीं है। फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि टायर का साइज़ क्या है। 215 75 R 15 size के इसमें टायर देखने को मिलते हैं। सस्पेंशन भी पहले के ट्रैवलर में जो आती है वही ट्रैवलर की सस्पेंशन इसमें भी देखने को मिलती है, इसमें भी कोई बदलाव नहीं है। नीचे आपको प्लास्टिक कोटिंग के पेंट मिल जाती है। पेंट क्वालिटी से इस पेंट हो इस पेंट से फ़ायदा ये होता है कि जब भी आप कहीं गाड़ी को रेनी सीजन में चलाते हो तो रस्टिंग वगैरह का खतरा कम हो जाता है और गाड़ी में एक जो अंदर साउंड आती है वो भी कहीं हद तक कम हो जाता है। यहाँ पे आपको इसका डीजल फ्यूल टैंक मिल जाता है जो कि 70 लीटर का है। 70 लीटर तक का फ्यूल इसमें फिल करके आप गाड़ी को ड्राइव कर सकते हैं। पीछे का सस्पेंशन मैं दिखाना चाहूँगा, सेम वही सस्पेंशन है। इसको मैं इसलिए आपको दिखा रहा हूँ कि आपको ये पता चले कि BS6 में कोई बदलाव है कि नहीं है। हालांकि इसके बाद अब BS6.2 का भी वीडियो जल्दी आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी वो भी लॉन्च हो चुका है। विंडो पे आपको साइड बार्स मिल जाते हैं, रॉड्स मिल जाते हैं, जो कि ये सेफ्टी के नॉर्म्स के लिए लगाए हुए हैं। और जब कभी भी आपको किसी ट्रैवलर में तीन फुल साइज़ के विंडो देखने को मिले तो आप समझ जाओ कि ये गाड़ी जो है वो 3700 व्हील बेस की गाड़ी है और 17 सीटर की गाड़ी ये हो सकती है।
पीछे से बात करें तो पीछे से भी ट्रैवलर का जो पहले लुक था वही लुक है। टेल लैम्प वगैरह भी सेम है, रिफ्लेक्टर दिया हुआ है जो कि आरटीओ के लिए मैंडेटरी है। लेफ्ट साइड में फोर्स की बैजिंग यहाँ पे देखने को मिलती है और राइट साइड में आपको ट्रैवलर सुपर की बैजिंग मिलती है। नीचे आपको जो इसका बम्पर है वहाँ पे आपको आप देख सकते हैं कि सेंसर्स लगे हुए हैं जो कि रियर पार्किंग सेंसर हैं। स्पेयर व्हील भी नीचे मिल जाता है और नंबर प्लेट जहाँ आप लगाते हैं वहाँ पे लाइट्स मिल जाती हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से प्लेस की हुई हैं जो कि एक परफेक्ट व्हीकल बनाती हैं इस गाड़ी को। तो बाहर से इस गाड़ी के बारे में हमने बहुत कुछ देख लिया, क्या कुछ खास है। देखिए मैं जो मैं डिस्कस कर रहा था कि तीन फुल साइज़ के विंडो अगर आपको देखने को मिलते हैं तो आप ये समझ जाओ कि ये जो गाड़ी है ये three seven double zero wheel base की गाड़ी है और सत्रह सीटर की गाड़ी है। तो साइड प्रोफाइल से आप गाड़ी देख लो और इससे आप अंदाज़ा लगा लोगे। इसी में अगर एक हाफ विंडो और ऐड कर दोगे तो वो चालीस बीस गाड़ी हो जाएगी, यानी कि four zero two zero वाली व्हील बेस वाली गाड़ी हो जाएगी जो कि बीस सीटर में आती है, ट्वेंटी प्लस वन में आती है। गाड़ी के अंदर चलते हैं। गाड़ी के अंदर चलने के लिए यहाँ पे लो फुट स्टेप लगा हुआ है और यहाँ से इसको आप जब पुश करोगे तो ये डोर ओपन हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से इसका डोर जैसे पहले ओपन होता था वैसे ही ओपन है। इसमें कुछ बदलाव है, मैं अभी आपको बताऊंगा क्या बदलाव है। बदलाव ये है कि ये गाड़ी जो है ये एसी गाड़ी है और कंपनी फिटेड एसी इसमें लगा हुआ है, यानी कि कंपनी से ही ये एसी बन के आई हुई है। तो यहाँ पे जो विंडो है ये विंडो आपको अब पावर विंडो मिल जाते हैं। मैनुअल विंडो का ज़माना अब ख़त्म हो रहा है क्योंकि चीज़ें धीरे धीरे एडवांस हो रही हैं, गाड़ियों के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, तो इससे अब फीचर्स भी बढ़ाना ज़रूरी हो गया। सीट वैसे ही फोल्ड होगा जैसे कि ट्रैवलर में फोल्ड होता है। आ, मैं कैमरा लिया हूँ, थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ, हालांकि यहाँ से फोल्ड करके आप इस कुछ इस तरीके से सीट को आप फोल्ड कर सकते हैं। फोल्ड करने के बाद आप आसानी से गाड़ी के अंदर जा सकते हैं और गाड़ी के अंदर बैठ सकते हैं। तो चलिए हम दिखाते हैं कि गाड़ी के अंदर कैसे चलना है। यहाँ से आप पैर रखेंगे, लो फुट फुट स्टेप है तो आपको चढ़ना उतरना काफ़ी आसान हो जाएगा। और सीट को हम दोबारा फोल्ड कर देते हैं क्योंकि मुझे कंप्लीट व्यू आपको गाड़ी का दिखाना है। तो इस तरीके से सीट को आप फोल्ड कर सकते हैं लीवर उठा करके। और ये इसका डैशबोर्ड आप देख सकते हैं। डैशबोर्ड पे आपको ग्लव बॉक्स मिल जाता है, एसी के वेंट्स मिल जाते हैं, बहुत सारे स्विचेज मिल जाते हैं। ग्लव बॉक्स हालांकि ये लॉक है, फिर भी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए यहाँ से लॉक है, यहाँ से आप की से आप इसको लॉक कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह यहाँ रख सकते हैं, जो कि सेफ्टी के लिए काफ़ी ज़रूरी है। बीच में अगर हम देखें, सेंटर में देखें तो यहाँ पे स्विचेज मिल जाते हैं, बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है, इमरजेंसी एग्जिट के लिए यहाँ बटन मिल जाता है और रीजनरेशन के स्विच मिल जाते हैं, लाइट्स के स्विच में, मतलब सारे सेफ्टी रिलेटेड या लाइट से रिलेटेड ऑपरेटिंग स्विचेज यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। ये इसका छोटा सा गियर लीवर है जिससे आप गाड़ी को आगे बढ़ा के चला सकते हैं गाड़ी को। और स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो फोर स्पोक स्टीयरिंग व्हील है जिसमें बीच में फोर्स का लोगो है, हॉर्न के कंट्रोल वही मिल जाते हैं। मीटर वही ट्रेडिशनल है, छोटा सा एक डिजिटल मीटर देखने को मिलता है, बाकी पूरा एनालॉग मीटर ही देखने को मिलेगा इसमें आपको। और लाइट्स और वाइपर्स के कंट्रोल मिल जाते हैं स्टीयरिंग व्हील्स पे ही, इसी के कटआउट स्विच मिल जाता है। पैडल्स जैसे अमूमन ट्रैवलर में आते हैं वैसे ही डिज़ाइन के दिए हुए हैं। तो कोई बदलाव नहीं है, मतलब आप कह सकते हो कि अंदर से कोई खासा बदलाव नहीं है। जो सेफ्टी चीज़ से रिलेटेड चीज़ें हैं वो एड ऑन कर दी गई हैं। ये देखिए यहाँ पे आपको जो बता रहा था कि पावर विंडो का स्विच मिल जाता है, वो ड्राइवर एंड को ड्राइवर दोनों साइड में देखने को मिलता है। और ड्राइवर का जो सीट है वो भी काफ़ी लग्जरियस सीट है, मतलब ड्राइवर अगर लंबे समय तक भी ड्राइव करेगा तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि ड्राइवर जब ड्राइव करता है तो उसको थकना नहीं है। यानी कि अगर उसको 200-300 किलोमीटर गाड़ी एक दिन में चलानी है तो थके ना। यहाँ पे फायर एक्सटिंग्विशर और आपको फर्स्ट एड किट मिल जाता है, जो कि सेफ्टी के लिए काफ़ी मैंडेटरी है। तो अगर कभी छोटी मोटी कोई कैजुअलिटी होती है तो आप इस फर्स्ट एड किट का यूज़ करके सेफली निकल सकते हैं गाड़ी से। यहाँ पे देखिए फ्रंट का एसी यूनिट लगा हुआ है, यहाँ से आप एसी को कंट्रोल कर सकते हैं और ये इसके स्विचेस दिए हुए हैं। यहाँ से एसी ऑन करके आप इसको लो, मीडियम और हाई पे जैसा भी आप चाहें उस तरीके से ऑपरेट कर सकते हैं, और चाहें तो आप एसी को यहीं से बंद कर सकते हैं। और टोटल चार वेंट दिए हुए हैं, जिससे आप हवा के फ़्लो को हर तरफ अपने हिसाब से इसको एडजस्ट करके पूरे गाड़ी में ठंडी हवा का मज़ा ले सकते हैं, उसको कूल कर सकते हैं। तो मैंने पहले ही बताया था कि ये एसी वेरिएंट है। एसी वेरिएंट में बेनिफिट ये होता है कि आप कंप्लीट चिल्ड गाड़ी आपको मिलेगी, किसी भी मौसम में आप इसको ऑपरेट करना चाहें चला सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पे देखिए इसका जो रूफ़ है, रूफ़ पे आपको लाइट्स मिल जाते हैं, एलईडी लाइट्स दिए हुए हैं, जो गाड़ी में जब इसको आप रात में ड्राइव करोगे तो काफ़ी सुविधाजनक हो सकते हैं। और टू बाई वन की सीटिंग लेआउट इसमें देखने को मिलती है। सीट्स भी एक परफेक्ट साइज़ के हैं, आपको बैठने में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। हाई बैक सीट्स हैं, आप जब भी कभी अपने फैमिली के साथ या दोस्तों के साथ कहीं ट्रिप पे जाएंगे तो इस गाड़ी को अगर आप बुक करते हो तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और टू बाई वन सीटिंग है तो एक तरफ दो लोग बैठेंगे, एक तरफ एक लोग बैठेंगे, और पीछे की जो चार सीट्स है वहाँ आप चाहो तो बैठो या अपने लगेज वगैरह आप यूज़ कर सकते हो, रख सकते हो। तो सत्रह सीट की ये गाड़ी है, सेवनटीन प्लस ड्राइवर इसकी सीटिंग कैपेसिटी है। और गैलरी आप देख सकते हैं, जो गैंगवे है वो भी सही साइज़ का है, मतलब आसानी से आपको टिल्ट नहीं होना पड़ेगा, टेढ़ा नहीं होना पड़ेगा, सीधे आप पीछे जा सकते हैं। तो मैंने आपको फ्रंट का एसी यूनिट तो दिखा दिया था, ये पीछे का एसी यूनिट है और यहाँ पे भी सेम फिटमेंट है, अपने हिसाब से आप एसी के फ्लो को बढ़ा घटा सकते हैं। और इमरजेंसी एग्जिट के लिए यहाँ पे गाइडलाइन दी हुई है कि किस तरीके से कभी आपातकालीन स्थिति में इस गाड़ी से आप बाहर निकल सकते हैं। यहाँ पे इसका लाइट दिया हुआ है, लाइट्स की संख्या काफ़ी अच्छी है गाड़ी के अंदर, हर तरफ लाइट लगाए हुए हैं, जिससे आप रात में अगर ड्राइव कर रहे हैं तो रात में आप गाड़ी के अंदर कुछ पढ़ना चाहते हैं, देखना चाहते हो तो आप देख सकते हैं। ग्रैब हैंडल वगैरह दिए हुए हैं और काफ़ी अच्छी कुशनिंग है, जिससे एक लग्जरी फील आएगी जब इस पर आप बैठोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए मैं बीच में खड़ा हूँ, आराम से आगे तक आप जा सकते हो, आपको टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना पड़ेगा। पूरा अच्छा खासा स्पेस इस गाड़ी में दिया हुआ है और आराम से इस गाड़ी में बैठ सकते हो। यहाँ पे देखिए इमरजेंसी लिखा हुआ है। तो सेफ्टी के साथ साथ इस गाड़ी में लग्जरी भर भर के डाली हुई है। आप अपनी फैमिली के साथ, दोस्तों के साथ आप इस गाड़ी का मज़ा ले सकते हैं। ये देखिए विंडो है, विंडो आप चाहें तो अगर इसी आपको ऑपरेट नहीं करना तो यहाँ से आप इस तरीके से इसको खोल सकते हैं। तो ट्रैवलर के बारे में ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं थी, फिर भी मैंने बता दिया। हालांकि आप लोग ट्रैवलर पहले से भी देखे हुए हो आप लोग। यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी सेफ्टी का ध्यान रखा है, मतलब हर सीट के नीचे आपको इसमें अमूमन जो ड्राइवर का सीट होता है उसी के पीछे आपको फायर एक्सटिंग्विशर मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको और भी कई फायर एक्सटिंग्विशर देखने को मिलते हैं। हालांकि ये एसी वेरिएंट है तो हो सकता है कंपनी की तरफ से ज़्यादा इसमें दिए हुए हों। तो कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। ये अंदर का मिरर है, यहाँ पे भी लाइट है, यहाँ पे भी लाइट है, मतलब लाइट्स की संख्या काफ़ी अच्छी है। अपने हिसाब से आप गाड़ी में जैसा चाहें वैसा यूज़ कर सकते हैं।
तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। और चलिए अब गाड़ी के बाहर चलते हैं। और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। इसके बाद आपको BS6.2 का जो नया वर्जन आया है, जो भी मैंडेटरी हुआ है गवर्नमेंट की गवर्नमेंट की तरफ से, उस गाड़ी का भी वीडियो जल्दी आपको देखने को मिलेगा। तो चैनल पे बने बने रहें और इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखें। और इस वीडियो को शेयर इसलिए करें कि किसी को अगर ट्रैवलर लेना होगा तो हो सकता है उसको ट्रैवलर के बारे में थोड़ी और जानकारी मिल सके। गाड़ी की प्राइसिंग आप लोग पूछते हो तो प्राइसिंग इसलिए मैं यहाँ पे नहीं बोलता हूँ क्योंकि प्राइसेस हमेशा चेंज होते रहते हैं और प्राइस मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे दिया करता हूँ, वहाँ से आप चेक कर लिया करिए। टाइम टू टाइम वहाँ अपडेट भी कर दिया करता हूँ। ये ड्राइवर साइड से मैं दिखाना मिस कर गया था, तो ड्राइवर साइड से आप देख सकते हैं यहाँ बॉटल होल्डर मिल जाता है और यहाँ से आप देख सकते हैं सीट ड्राइवर की एडजस्टेबल होती है, जिससे वो किसी भी कंडीशन में गाड़ी चला रहा हो, लंबे दूरी पे चला रहा हो या शॉर्ट डिस्टेंस के लिए चला रहा हो, तो अपने हिसाब से एडजस्ट करके वो बैठ सकता है। और ये देखिए इसका इसका मैंने चाबी ऑन कर दिया है, हालांकि गाड़ी ऑन नहीं है, इसके डोर ओपन होते हैं तो इंडिकेटर्स की आवाज़ आने लगती है, मतलब ये डोर्स के बजर हैं। तो आई होप आपका आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और इसी तरीके से और भी वीडियो आपको देखने को मिलते रहेंगे। मैं वीडियो थोड़ा लेट डाल पाता हूँ, थोड़ा समय का अभाव रहता है क्योंकि मैं जॉब भी करता हूँ, तो इसके लिए आप माइंड ना करें, चैनल पर बने रहें, वीडियो देखें और सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। जल्दी मिलेंगे किसी दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, वंदे मातरम।